ओम नमु भगवते वासु देवाय नमा नमशकार दोस्तों कैसे हैं आप सब मुलब स्वागा थे आपके अपने ही चानल इंस्पिरेशन आफ प्रेना सचिया जोता वाली माता तेरी सदा ही जेहो नवरात्री का शुफ पर चल रहा है और हर कोई अपने अपने तरीके से माता रानी को प्रसंद करने की कोशिश कर रहा है हम पूरे मन से भक्ति कर रहे हैं पूजा पाट कर रहे हैं और खुश-खुश है हम सब साहते हैं कि माता रानी हमें आशिरवात दें और हमारा घर सुक्षान्ती सम्रिद्धी से भर जाए पर कुछ खास लोग होते हैं जिन्हें माता रानी स्वेम संकेत देती हैं कि वो उनके घर में आ गई हैं और अगला पूरा साल उनका बहुत खुशी से सुक्षान्ति सम्रिद्धी से भरा हुआ गुजरेगा ये कुछ खास संकेत हैं जो माता रानी आखरी के तीन दिनों में यानि कि सब्तमी अश्टमी और नौमी वाले दिन देती हैं आज मैं आपको बताऊंगी कि वो कौन से संकेत हैं जो माता रानी आखरी के तीन दिनों में देती हैं और अगर आपको उनमें से कोई भी एक संकेत अपने सामने या सपने में दिखाई दे तो समझ लीजेगा कि माता रानी आप पे प्रसन हैं और अगला पूरा साल आपका सु सम्रिद्दी से भरा रहेगा माता रानी की पूजा पाट करने के लिए हम सब ने अपने घर में कलश स्थापित किया है कलश के साथ जो आपने जौब होया है उसका स्वेथ या निकीश सफेद या हरे रंग में उगना बहुत ही शुब माना जाता है ऐसा माना जाता है कि माता रानी आपको संकेत दे रहे हैं कि वो आपसे अतिप्रसन हैं और आपका अगला पुरा साल बहुत ही सुख सम्रिद्धी से बीतेगा इसी तरह अश्टमी, नौमी या दस्मी वाले दिन पूजा करते वक्त, हवन करते वक्त आपके घर में, मंदिर में या जहां पर भी आप पूजा कर रहे हों वहां पर आपके पास माता रानी के हाथ से या गले से कोई फूल आकर गिर जाए तो ये बहुत ही सुख संकेत है, ये संकेत है कि माता रानी आप पर प्रसन नहीं और अपना आश्रवाद आपको दे रही है उस फूल को अपने पास उठा कर रख लें और फिर पूरे साल उसे अपने पास ही एक लाल कपड़े में बांध कर अपने परस में या तुजोरी में रख दें मा का आश्रवाद आप पे सदैफ के लिए बना रहेगा साम के समय पूजा करते वक्त या पूजा करने के बाद शाम खुद्धल जाने के बाद या शाम के समय अगर आपको गाई की आवाज सुनाई देती है तो ये बहुत ही शुब माना जाता है ऐसा माना जाता है कि माता रानी आपको संकेत दे रहे हैं कि वो आपके घर में पधारी हैं और आपका घर अपसुख, शांती और सम्रिद्धी से भरा रहेगा अगर नवरातरी के दवरान पंडाल में, मंदिर में या कहीं पर भी आपको छोटी कन्या एक सिक्का दे या सपने में भी अगर आपको एक छोटी कन्या सिक्का दे तो ये बहुत ही शुब माना जाता है ऐसा माना जाता है कि मा की आप पर विशेश क्रिपा है और वो आपके घर को धन धान सुख सम्रिद्धी से भर देंगी सपने में या साक्ष में कन्जिका को देखना बहुत ही शुब माना जाता है और ये मा का संकेत माना जाता है नाप को या साप को सपने में देखकर हम सब डर जाते हैं लेकिन अगर नवरातरी के दोरान या आखरी के तीन दुनों में विशेश कर आपने साप को एक जगा बेठे हुए सपने में देखा है तो यह बहुत ही शुप संकेत है ऐसा माना جाता है कि आपका घर सुख और संपन्नता से भर जाएगा इसके साथ साथ सुहागन इस्तरी नारियल या मा को सपने में देखना बहुत ही शुब माना जाता है ऐसा माना जाता है कि मा की आप पर विशेश कृपा है और अब आपका अगला पूरा साल सुख शांती और सम्रिद्धी से भरा रहेगा तो ये हैं कुछ बहुत ही शुख संकेत जो सास्तरों के अनुसार मा देती हैं आखरी के तीन दिनों में और मा को धन्यवाद दें और उनके स्वागत की तयारी करें धन्यवाद वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिएगा